मैं यतिवर्य कुमार विजय, आप सभी दर्शकों का दैनिक यति राशिफल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो में सूर्य के कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में प्रवेश करने से, यानी कि सूर्य के राशि परिवर्तन करने से आपकी मिथुन राशि पर इसका क्या असर पड़ेगा, यह मैं बताऊँगा। मेरा यह वीडियो जो है केवल मिथुन राशि वालों के लिए है। अगर आपकी जन्म कुंडली में आपकी राशि मिथुन है तो मेरा यह वीडियो आपके लिए है। अगर आपका बोलता नाम मिथुन राशि से है लेकिन कुंडली में कोई और राशि है तो आप मेरे सभी वीडियो में से अपनी जो जन्म कुंडली में राशि है वह वीडियो देखें। सूर्य ग्रहों का राजा है और दिनांक 17 अक्टूबर को दोपहर एक बजे राशि परिवर्तन करके कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में प्रवेश करेंगे। इसका सीधा सीधा प्रभाव जो है आपकी मिथुन राशि पर पड़ेगा। इस बारे में मैं इस पूरे वीडियो में बताने वाला हूँ। जो मिथुन राशि के जातक है, मेरा यह वीडियो पूरा बहुत ध्यान से देखें। और यहाँ मैं आपको फिर बता देता हूँ कि मेरा यह वीडियो चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपकी कुंडली में मिथुन राशि है, जन्म की मिथुन राशि है, तो आपके लिए मेरा यह वीडियो है। हाँ, मिथुन राशि के लिए सूर्य जो है आपकी राशि से पंचम शिक्षा और संतान भाव में अब गोचर कर रहे हैं। सूर्यदेव आपके लिए तीसरे पराक्रम और भाई बहन स्थान के स्वामी है। सूर्य अब जिस राशि में गोचर करेंगे वो तुला राशि है और तुला राशि में सूर्य जो है नीच का फल प्रदान किया करते हैं। ये पाँचवें स्थान में सूर्य का गोचर जो है आपके आ, ये शुभ फल प्रदान करने वाला रहेगा। सूर्य पाँचवें घर में जब भी आता है तो अच्छा फल आपके लिए लाता है और हर साल जब सूर्य पाँचवें आपके संतान और शिक्षा स्थान में गोचर में आते हैं, भले ही वो नीच के होते हैं, लेकिन आपके लिए जो है शुभ फल लेकर आते हैं। इसमें आपकी आय बढ़ती है, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहता है, यात्राएँ होती है और घर के अंदर शुभ मांगलिक बहुत अच्छी आ, कोई पूजा या कोई ऐसा समारोह आदि भी आपके घर में होता है। तो मिथुन राशि के लिए सूर्य जो है पाँचवें भाव में अब गोचर कर रहे हैं। यह आपके कामकाज के क्षेत्र को या आपके ऐसा कहें कि कार्य क्षेत्र में और ज्यादा जिम्मेदारी बढ़ाने वाले हैं और काम में भी आपके ऊपर थोड़ा अधिक भार बढ़ने वाला है। साथ ही इसका लाभ जो है वह भी अधिक मात्रा में आपको मिलेगा। सूर्य यह गोचर जो तुला राशि में हो रहा है आपके लिए बहुत कुछ आगे बढ़ाने में सहायक सिद्ध होने वाला है। <clears throat> सूर्य जो है एक महीना तक पाँचवें स्थान में रहेंगे, तब तक जो है आपका कार्य क्षेत्र में हो, चाहे आर्थिक क्षेत्र में हो, चाहे सामाजिक हो, पारिवारिक हो या किसी भी क्षेत्र में हो, आपके लिए उन्नति के अवसर प्रदान करने वाला रहेगा। जो कोई काम पिछले महीनों में बिगड़े थे, बात बिगड़ी थी, या फिर कुछ ऐसे काम आपके रुके हुए हैं, अटके हुए हैं, जो अभी तक पूरे नहीं कर पा रहे हैं और आपके पास में उनको पूरा करने के लिए शक्ति या सामर्थ्य नहीं है, तब अब जो सूर्य का गोचर आपके पंचम भाव में हो रहा है, यह गोचर आपके अंदर शक्ति प्रदान करेगा, आपको समर्थवान बनाएगा और जो आपके सभी रुके अटके काम हैं उनको आगे बढ़ाएगा, उनको पूरा करवाएगा और आपको कार्य क्षेत्र में सफलता प्रदान करवाने वाला रहेगा। आगे की जानकारी देखने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा अनुरोध करना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करें और फिर घंटी के बटन को भी दबाएँ, तो आपको मेरा जैसे ही कोई नया वीडियो पोस्ट होगा तो आपको तुरंत सूचना मिल जाएगी और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि अभी तक मैंने आपको क्या बताया कि आपके कार्य क्षेत्र में आपके ऊपर ज़िम्मेदारी अब बढ़ने वाली है, आपका काम बढ़ने वाला है और आपका जो लाभ है वह भी बढ़ने वाला है। और इस गोचर के दौरान आपके घर में कोई ना कोई शुभ मांगलिक पूजा पाठ या त्योहार आदि ऐसा समारोह आदि मनाया जाएगा। आपके लिए यह बहुत हर्षोल्लास बढ़ाने वाला समय है। सूर्य का जो गोचर तुला राशि में है, यह आपके अंदर खुशियाँ बढ़ाएगा। हालाँकि चिंताएँ तो हर समय बनी रहती है, हर किसी राशि वालों के लिए बनी रहती है, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि चिंताओं के सामने खुशियाँ थोड़ी थोड़ी मिल जाती है तो हम चिंता को भी भूल जाते हैं और उन खुशियों को एंजॉय करते हैं। यही आपके साथ में इस महीने के अंदर या इस गोचर के दौरान आपके साथ होने वाला है। <clears throat> मिथुन राशि के जो विद्यार्थी है, उनके लिए यह जो समय है पढ़ाई में बहुत ज़्यादा मेहनत करने का है, लेकिन सूर्य के गोचर के दौरान आपका मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। मौज मस्ती में समय आपका जो है वह आप बिताएँगे या आपकी इच्छा ऐसा रहेगी, ज़्यादा ध्यान जो है आपका मौज मस्ती की तरफ़ रहेगा। आपको हमेशा अपने जो मौज शौक का स्वभाव है या इच्छा है उन पर थोड़ा सा नियंत्रण करना पड़ेगा और ज़्यादा समय जो है अपने स्टडी में या अपने पढ़ाई में लगाना पड़ेगा। इससे आपको आगे जो परीक्षा होगी या आगे जो आपका रिज़ल्ट आने वाला है उसमें आपको सफलता मिलेगी। आप अपना समय फालतू के समय में, फालतू के कार्यों में या फालतू घूमने में इधर उधर नष्ट ना करें, इससे आपकी परेशानी बढ़ने वाली है।
सूर्य का तुला राशि में गोचर होने से आपका जो प्रेम जीवन है वह अब थोड़ा सा और परवान चढ़ेगा, मजबूत होगा। आपका जो प्रेमी है आपके प्रति थोड़ा सा और उन, उनका मन में आपके प्रति विश्वास और गाढ़ा होगा। और जो विवाहित लोग हैं उनके लिए भी आपस में जो है सामंजस्य सामंजस्य बिठाने के लिए ऐसे अवसर, ऐसे मौके या ऐसे कुछ हालात बनेंगे कि अगर कोई आपस में बात बिगड़ी हुई है तो इस गोचर के दौरान अब सुधर जाएगी। और सूर्य का तुला राशि में गोचर होने से थोड़ा सा आपके स्वभाव में अपने जो लोग होते हैं, चाहे वह परिवार के लोग हो, पत्नी हो, प्रेमी हो, प्रेमिका हो, इनके प्रति थोड़ा सा आक्रोश, उत्साह या गुस्सा या उत्तेजना भी बढ़ेगी। लेकिन यह सब चीजों को आपको दबा कर रखना है। अगर ये चीज ज्यादा बढ़ गई तो फिर मैंने जैसे बताया तो प्रेम के रिश्तों पर इसका बुरा असर पड़ेगा, वैवाहिक जीवन पर इसका बुरा असर पड़ेगा, पारिवारिक जीवन पर इसका बुरा असर पड़ेगा। इसलिए आपको हमेशा अपने संबंधों को बनाए रखने के लिए, सुधारने के लिए या सुधार ऐसा जो चल रहा है वैसा रखने के लिए हमेशा अपने व्यवहार पर भी, वाणी पर भी और अपने विचारों पर भी कंट्रोल रखना पड़ेगा। पंचम भाव में जो सूर्य है वह नीच का होकर के आपको विवादों के रास्ते जो है वह खोलने वाला माना जाता है, क्योंकि पाँचवें स्थान में सूर्य गोचर करता है तो खुशियाँ भी मिलती है, लाभ भी मिलता है, लेकिन साथ में विवाद और कलेश भी बढ़ता है। तो आपको इन सब चीजों को समझना है और साथ में अपने लाभ के लिए अगर आपको थोड़ी देर चुप रहना पड़े या कहीं थोड़ा सा झुकना पड़े तो आपको ये सब करना पड़ेगा। इससे क्या है कि एक तो विवाद नहीं बढ़ेगा और दूसरा आपका लाभ बढ़ जाएगा। तो आपको हमेशा विवादों से दूर रहना है या विवादों को टालना आपके लिए ठीक रहेगा। अगर आप विवाद को टालने में सफल हुए तो आप हानि से भी बच जाएँगे। दिमाग में कई तरह की दुविधाएँ, दो राहे वाली स्थिति आपके <clears throat> बनी रहेगी। उलझनों और ऐसी अगर दुविधा आपके मन में बनी रहेगी कि ये करूँ या नहीं करूँ, ऐसा करूँगा तो ऐसा हो जाएगा, उसमें हानि हो जाएगी, इसमें लाभ हो जाएगा, ऐसा कम हो जाएगा। अगर आप सिर्फ चिंताओं में रहेंगे या सोचते रहेंगे तो इससे आपकी उलझन और बढ़ जाएगी, आपकी चिंता और बढ़ जाएगी। जो फैसला लेना है आप अपना सोच विचार कर एक बार में फैसला कर लें तो आप एक सही राह पकड़कर उस पर चलेंगे तो आपको आगे सफलता मिल जाएगी। कुछ बातें ऐसी भी होती है जिसमें आपको जानबूझकर समझौते का या फिर थोड़ा हानि उठाने का फैसला खुद को करना पड़ता है। यह सब बातें हौसला रखने की, हिम्मत रखने की होती है। अगर आपने इस गोचर के दौरान ऐसा किया तो यह गोचर निश्चित तौर से आपके लिए अच्छा शुभ फल देने वाला रहेगा।
सुरक्षित भविष्य हो, ऐसे फैसले भी आपको इस गोचर के दौरान लेने पड़ेंगे। अब सुरक्षित कैसे भविष्य हो, उसमें चाहे धन बचाने के लिए हो, चाहे स्थान परिवर्तन करने के लिए हो, चाहे और किसी कारण से हो, लेकिन फैसला इस महीने में आपको करना पड़ेगा। <clears throat> अगर आपने फैसला सही किया तो आपका जो आगे का समय है वह बहुत अच्छा बीतेगा। वैसे मेरी सलाह है कि आप कोई फैसला करने से पहले अपने लोगों से या जो उस फील्ड के अनुभवी लोग हैं उनसे सलाह लेकर काम करेंगे तो उसका आपको लाभ मिलेगा। मिथुन राशि के आप जातक हैं तो मिथुन राशि के जातकों को इस गोचर के दौरान आर्थिक रूप की और धन की लेन देन संबंधी परेशानियाँ भी आने वाली है। सूर्य लाभ स्थान को देख रहा है। लाभ स्थान से आपको लाभ तो निश्चित तौर से प्राप्त होने वाला है, ये बात पक्की है। आपका व्यापार अच्छा चलेगा, नौकरी अच्छी चलेगी, नौकरी में आपको तरक्की मिलेगी, व्यापार में आपको लाभ मिलेगा। नौकरी करते हैं तो इस महीने में अचानक से आपको कोई ऐसी या तो तनख्वाह बढ़ोतरी हो सकती है या कोई ऐसा गिफ्ट प्राइज या उपहार आदि भी अचानक से मिलेगा जिससे आपकी आर्थिक स्थिति या आपकी जो पोजीशन है ऑफिस में सुधर जाएगी। और व्यापार व्यवसाय में भी आपको अचानक से तेजी रहेगी। बहुत दिन ऐसे भी रहेंगे जब आपको इसका लाभ अच्छे से मिलेगा। <clears throat> मिथुन राशि के जो जातक हैं वह हमेशा दूसरे लोगों की भलाई के लिए तत्पर रहते हैं, लेकिन यह जो गोचर है, सूर्य आपके पाँचवें स्थान में नीच का होकर गोचर कर रहा है, तो यह समय एक ऐसा है, आप हमेशा दूसरों की भलाई करते हैं, यह बहुत अच्छी बात है। आप हमेशा बहुत ज्यादा सोच विचार कर काम करते हैं, यह भी एक बहुत अच्छी बात है। लेकिन इस गोचर के दौरान अगर आपने बिना सोचे समझे किसी की सहायता की तो उल्टा आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। इसलिए किसी की सहायता करें, सहायता जरूर करें, लेकिन सोच समझ कर करें। बिना सोचे समझे आँख बंद कर बंद करके या फिर किसी के कहने मात्र से किसी की सहायता करेंगे तो हो सकता है आप किसी नई उलझन में फंस सकते हैं। पैसों का अगर निवास निवेश करना है आपको या कोई नया इन्वेस्टमेंट करना है तब भी आप बहुत सोच समझ कर करें। पैसा आप अपने हाथ में इस गोचर के दौरान रखेंगे, वह पैसा आपका रहने वाला है। अगर आपने बिना सोचे समझे इन्वेस्ट कर दिया, किसी के कहने से इन्वेस्ट कर दिया, हो सकता है वह पैसा आपका डूब जाए या फंस जाए या फिर उसमें आपको हानि उठाकर कुछ लॉस खाना पड़े। इस प्रकार का आपका योग बनेगा। इसलिए आप कोई भी काम करें, समझदारी से करें, बुद्धिमानी से करें और किसी की अनुभवी की सलाह लेकर करें तो ये ज्यादा अच्छा रहेगा।
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक सूचना और देना चाहता हूं कि अगर आप मेरे से फोन पर बातचीत करना चाहते हैं तो नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं nine four six two five seven five two nine one. इस नंबर पर केवल रविवार को दिन में 10 बजे से 11 बजे के बीच में आप मेरे को फोन करके संपर्क कर सकते हैं। सप्ताह के बाकी दिनों में आप मेरे को फोन न करें, मैं बहुत व्यस्त रहता हूं और आपसे बातचीत नहीं कर पाऊंगा। और अब बढ़ते हैं आगे। और अभी मैंने आपको बताया कि आर्थिक रूप से स्थिति आपकी जो है लेन देन के मामले में थोड़ी कमजोर रहेगी, इसलिए सोच समझकर आप इन्वेस्ट करें, निवेश करें। अगर आपकी कुंडली में सूर्य बलवान है और शुभ स्थिति का है तो आपका यह समय जो है अच्छा बीतेगा और अच्छा बीताने में सूर्य आपकी पूरी पूरी मदद करेगा, मददगार भी सिद्ध होगा। लेकिन अगर कुंडली में सूर्य की स्थिति आपके पहले से ही जन्म के समय से ही कमजोर है या अन्य किसी अशुभ ग्रहों के साथ में सूर्य की युति है तो थोड़ा संभल कर इस गोचर के दौरान चलने की जरूरत रहेगी। आप अपनी कुंडली किसी विद्वान ज्योतिषी को बताकर सूर्य कैसा फल आपके लिए कुंडली में दे रहा है यह जानकारी कर लें और उसके अनुसार ही अगर आप कोई उपाय करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। वैसे मैं जनरल सभी मिथुन राशि वालों के लिए यह एक उपाय बता रहा हूं, इसको आप भी कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट या अशुभ फल नहीं मिलने वाला है। आपको अगर श्रद्धा हो तो पूर्ण श्रद्धा के साथ में यह उपाय करें, यह गोचर आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। मिथुन राशि के जातकों को अगर सूर्य के इस गोचर में कहीं कोई तकलीफ या दिक्कत महसूस हो रही हो तो सूर्य देव को सवेरे जल्दी उठकर जल चढ़ाए और गेहूं का दान जो है वह रविवार को अवश्य करें। बुध ग्रह के जाप करना भी आपके लिए इस गोचर में ठीक रहेगा। बुध का जो मंत्र है वह मैं आपको बता देता हूं। ओम बुम बुद्धाय नमः, ओम बुम बुद्धाय नमः, ओम बुम बुद्धाय नमः। इसके अलावा भी एक बुद्ध का और मंत्र है, उसको भी अगर आप चाहें तो जप सकते हैं। ओम राम ह्रीं रोम सह बुद्धाय नमः, ओम राम ह्रीं रोम सह बुद्धाय नमः, ओम राम ह्रीं रोम सह बुद्धाय नमः। यह दो मंत्र मैंने आपको बताए हैं। इन दोनों मंत्रों में से आप कोई भी एक माला करें, <clears throat> इससे यह गोचर आपके लिए शुभ फल देने वाला रहेगा। यह था आज के वीडियो में सूर्य के तुला राशि में गोचर करने से मिथुन राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। आपके इस वीडियो से पहले मैंने मेष राशि और वृषभ राशि के दो वीडियो पोस्ट किए हैं। अगला वीडियो मेरा कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि से लेकर मीन राशि तक के आने वाले हैं। आप अपनी राशि के अनुसार जो चंद्र राशि है उसके हिसाब से मेरा यह वीडियो देखें। अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक जय जिनेन्द्र।